हाई फ्रेंट असलामों अलाइकुम वेलकम बैक तो मैं चैनल रैसा की प्यार से भरी प्यारी सी दुनिया में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो देखे फ्रेंट यह है पोटली जो के एंगेजमेंट वगएरा में दुलहन की गोद भराई में यूज होती है एंगेज सर्च कर सकते हैं फरीकी इंगेजमेंट के व्लॉग में यह पोटली आपको दीख जाएगी देखने में आपको मतलब एक आइडिया मिल जाएगा के किस तरह से मैं बनाने के बाद किस तरह से लग रही थी तो काफी अच्छी लग रही थी इस लॉग में आगे आगे आपको अगेजमेंट के देखने को मिलेगा अगर आप वहां पर नहीं जाकर देखना चाहते तो यहां पर भी देख सकते तो इस पोटली को बनाने का आइडिया मेरी अम्मी ने दिया था खुद मैंने डिजाइन किया है काफी अच्छी बनी थी सब ने बहुत तारीफ की तो यहां पर मैंने लिया है हैवी वाला वैलवेट का एक मीटर कपड़ा कॉटन का एक मीटर कपड़ा लाइनिंग के लिए यहां पर कैची ली है साथ में चौक लिया है और यहां पर टेप लगेगा और यहां पर पिंस लगेंगे कपड़े को अटैज करने के लिए साथ में ल तो लटकन वाली लेस जो है जरूर से मैं सजस्ट करूँगे आप जरूर से लगाईएगा क्योंकि इसका जो लुक है वो एक अलगी लुक देता है जब आप इसको इस तरह की लेस लगाते हैं तो बागी और चीजों के लिए यह प्लेइन वाली लेस भी लगती है तो चलिए सब बार यहाती है कपड़े की तो यहां पर हमने लिया है लाइनिंग के लिए प्यॉर कटन का एक मीटर कपड़ा लिया है साथ में एक मीटर यहां पर हमने एक दम हैवी वाला वैलवेट का कपड़ा लिया है जो कि हमें बहुत ही ज्यादा कॉस्ट्ली मिला था गोवा में थोड़ा सा कॉस्टी होता है यह साड़े तीन सो रुपए का हमें मिला है एक मीटर तो यह हमने लिया है वहाँ पर कम रेंज में और अलग मतलब एकदम लाइट कलर का भी था लेकिन हमें कलर यहीं चाहिए था क्योंकि थोड़ा सा देखने में रॉयल लुक लगेगा और कम मत इस तरह से कटिंग करना है ताके कपड़ा जो है बिल्कुल भी हिले नहीं तो इस विच्छा से मैं यहां पर कटिंग कर ले रहे हैं फिर कपड़े को जोड़ लूँगी मतलब कि एक के ऊपर एक रखकर राउंड जो है कटिंग करेंगे फिर जो बचा कुछा कपड़ा होग यहां पर मैं बिल्कुल भी कोई मेजर्मेंट नहीं ले रही हूं अपने अकॉर्डिंग जितना अंदाजन में बना सकते हूं उतना बना रही हूं तो यहां पर राउंड शेप मुझे कटिंग करना था तो मैं राउंड ले रही हूं इस तरह से यहां पर हमारी जो लाइनिंग है उसकी कटिंग हो गई है तो राउंड शेप मतलब एकदम पूरा राउंड ही नहीं कट करना है मतलब कि कहने का मतलब यही है कि अच्छे से कटिंग राउंड ना हो तो भी चल जाएगा क्योंकि इसको बाद में हम दूसरा और कपड़ा लगाएंगे यानि कि वेलवेट कपड़ा उपर से आएगा यह अंदर चला जाएगा बिल्कुल दिखेगा भी नहीं और इसके उप कटिंग का हमारा कपड़ा है ना जो हमने कटिंग किया है राउंड शेप में उसको इसके उपर रख देंगे और अच्छे से रखने के बाद हम इसके कटिंग कर देंगे के बाद हम इसके आएगे भीALी में घसके कर दोगा पाल बाद हमारा कर देंगे पिल्से से जब सकता ना ऊच्राइब कर दो जब से आएगा उसके कर देंगे में पोटली का जो पार्ट होता है वो कटिंग हो चुकी है निकी राउंड हिस्सा जो उसका होता है वही में पार्ट है तो मैंने कट कर लिया है बस अब इसको लाइनिंग से जोड़ेंगे पिन से पिन अटाइच करके क्योंकि यह जो कपड़ा है ना मतलब एक दूसरे के साथ किसके नहीं लाइनिंग और जो में फैब्रिक है वो साथ में जुड़े रहेंगे तो स्टिचिंग अच्छी होगी साथ में जुड़े रहेंगे तो इसकी जो स्टिचेश हैं वो बिलकुल भी इदर उदर नहीं होंगी तो इस तरह से मैं जोड़ूंगी इसको तो दिखे फ्रिंड से यहां पर हमारा जो मेन इन फैबरीक उसके उपर मैंने पिन अप कर दिया है लाइनिंग के साथ में अब यहां पर जो बचा हुआ कपड़ा था वो ले लिया है क्योंकि इसमें मुझे बनाने हैं फ्रिल्स तो फ्रिंड जो है मैं अपने जितना कपड़ बचा हुआ ना उसके अकावडिंग ही बनाऊंगी तो यहां पर मैं ले रहे हूँ तक्रीबं से 6.5 इंच का कपड़ा ले रहे हूँ जिसको के लंबाई में तक्रीबं समझ लीजे जो राउंड है ना वो राउंड के हिसाब से उसका जो राउंड आप अपने अकावडिंग इतना बड़ा आप बना रहे हो उसके अकॉर्डिंग यहां पर मेजरमेंट लीजेगा तो यहां पर न मैंने अंदाजन कट किया था तो वही यहां पर चेक करके मैं इसका जो राउंड है उसके एसाब से ले लूँगी यहां पर आप अगर फ्रिल्स मतलब आपको जितने फ कोटली का जो बेस है वो है तो फिर यहां पर किनारे किनारे से जो पिंस हमने लगाए है पिंस को हटाते हुए एक किनारे की हमें स्टिच लगा देनी है तो दीकी फ्रिंस से हाँ पर हमारे पास बेस का जो हिस्सा है वो एक हिस्सा जो है त्यार हो गया अब जहो है दूसरा हिस्सा भी त्यार कर लेते हैं तो दीकी फ्रिंस यहां पर हमारा जो दूसरा हिस्सा है वो भी त्यार हो गया उसकी भी स्टिचिंग हो गई है बस यहां पर दोनों हिस्सों को लेना है मतलब के उपर और नीचे वाला दोनों पार्ट लेना है वैलवेट की साइड जो है अंदर की सरफ होना चाहिए लाइनिंग का पार्ट उपर होना चाहिए और इसमें न चार से पांच इंच का गैप रखते हुए में स्टिच लगानी है पूरे किनारे के हो बतलब कि जो राउंड है पूरा ही लगाना है बस थोड़ा सा चार से पा किनारे की यहां पर स्टिचिंग मैंने लगा दी है किनारे से यह अपर गैप आप आप देख सकते हैं मैंने पांच इंच का गैप रखा है ताके मैं इसको सीदा कर सकूँ सीधा करने के बाद ना हम इसको किनारे के स्टिच लगा देंगे तो ये पूरा पैक हो जाएगा फिर यहां पर इसको सीधा करना है सीधा करने के बाद हम इस कपड़े को रखेंगे चाहे आप उपर वाला हिस्सा ले लीजे या फिर नीचे वाला हिस्सा ले लीजे कोई भी इ नीचे रहेगा जिसमें के हम सारी चीजें भरेंगे तो यह नीचे चला जाएगा तो उपर भरने के लिए कुछ चाहिए होगा ना तो उसको राउंड हमें लगाना है तो एक छोटा सा सरकल बनाएगा उसके उपर चेंज का कपड़ा लगा दीजेगा फिर हम लगाएंगे उस हम सलवार के लिए डोरी बनाते हैं उस तरह से बनाकर फ्रिल्स लगाने हैं लेस लगानी है और यहां पर हमारा जो प्यारा सा पोटली है वो तैयार हो गई है काफी यूनिक लग रही है आप देखें नीचे से भी उसका वैलवट काफी अच्छा लग रहा है जब इसको गो आपके साथ शेर करना ही करना है क्योंकि इसको बहुत ही मतलब स्टीच करने के बाद ना इतनी तारीफे मिली इतनी तारीफे मिली सब ने यही कहा कि काफी सुदर आपने बनाया है काफी सोच समझ कर बनाया है तो बहुत अच्छा लग रहा था मुझे बनाने के बाद भी ब बहुत ज़्यादा उदास हो गए थी इस वज़ा से मैं ने खासकर इसको शेयर नहीं किया था क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लग रहा था फिर मुझे अब लगा के चलो भई आपके साथ मैं अपनी जो सिच्वेशन है वो शेयर करूंगी तो आप भी समझ जाओगे और आप लोग मुझे बहुत ज़्यादा अंडिस्टाइड करते हो तो इस वज़ा से मुझे लगा कि आप तक शेयर करना चाहिए तो ये सारी रस्में हमारे यहां पर होती है जब गोद भरी जाती है इसके बाद इस गोद को मा के गोद में दिया जाता है तो वह सब चीजें यहां पर चल रही है और यह जो पोटली है न सच बता रही हूँ यहां पर जितने भी लोग थे एंगेजमेंट में सब ने तारीफें की है बहुत ही ज़्यादा बहुत ज़्यादा पसंद आया सबको तो मुझे लगा कि मेरे सारे जो फ्रेंड्स हैं वो मुझे समझेंगे इस वज़ासे आप तक शेयर करना चाहिए तो मैंने शेयर कर दिया आई होप कि आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज एक लाइक किजेगा शेयर किजेगा चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर किजेगा नेक्स टैम बनाकर जरूर से आप तक पुरी शेयर करूंगी